nainital में एक मुस्लिम युवक के साथ हिंदू किशोरी के रहने की भनक लगते ही हिंदूवादी संगठन भड़क उठे। किशोरी के स्वजनों के साथ कोतवाली जाकर युवक पर कार्रवाई की मांग की। अब पुलिस की मौजूदगी में किशोरी ने अपने स्वजनों के साथ जाने से इनकार कर दिया। फिलहाल पुलिस ने किशोरी का मेडिकल परीक्षण कराकर उसे चाइल्ड हेल्पलाइन के हवाले कर दिया है। दरअसल पूरा मामला कुछ ऐसा है। किशोरी के स्वजनों ने जो किया उसके बाद सभी हैरान हैं। जानकारी के मुताबिक मल्लीताल निवासी किशोरी कुछ दिनों से स्वजनों को छोड़कर किसी अन्य जगह पर रह रही है। कई बार बेटी को समझाने के बाद भी वो घर नहीं पहुंची तो उसकी मां और अन्य स्वजन कोतवाली पहुंच गई और एक मुस्लिम युवक पर उनकी नाबालिग बेटी को बहला फुसलाकर उसका फायदा उठाने के आरोप लगा दिए। मामले की भनक हिंदूवादी संगठनों को हुई तो तमाम कार्यकर्ता कोतवाली आ धमके, जहां उन्होंने संबंधित युवक पर कार्रवाई की मांग की। जानकारी के मुताबिक मल्लीताल निवासी किशोरी कुछ दिनों से अपने परिजनों को छोड़कर किसी अन्य जगह पर एक मुस्लिम युवक के साथ रह रही थी। कई बार बेटी को समझाने के बाद भी वो घर नहीं पहुंची तो उसकी मां और अन्य परिजन कोतवाली पहुंच गए और मुस्लिम युवक पर उनकी नाबालिग बेटी को बहला फुसलाकर उसका फायदा उठाने के आरोप लगा दिए। मामले की भनक हिंदुवादी संगठनों को हुई तो तमाम कार्यकर्ता कोतवाली आ धमके, जहां उन्होंने संबंधित युवक पर कार्रवाई की मांग की। शिकायत के बाद पुलिस ने किशोरी को कोतवाली बुलाया तो उसने मां के साथ जाने से साफ इनकार कर दिया। कोतवाल हरपाल ने बताया कि किशोरी अपनी मां के साथ नहीं रहना चाहती है, वो किसी अन्य महिला के साथ रह रही है। फिलहाल किशोरी का मेडिकल परीक्षण करवाने के बाद उसे चाइल्ड हेल्पलाइन के हवाले कर दिया गया है। हिंदू संगठनों में नितिन कार्की, विवेक वर्मा सहित अन्य ने इस मामले में लव जिहाद को बताते हुए मुस्लिम युवक पर कड़ी कार्रवाई की मांग की है। उनका कहना है कि शहर में लंबे समय से लव जिहाद के मामले सामने आ रहे हैं। धर्म विशेष की ओर से इस तरह की साजिश की जा रही है। फिलहाल पुलिस की मौजूदगी में तो किशोरी ने अपने परिजनों के साथ जाने से इनकार कर दिया, जिसके बाद पुलिस अब किशोरी का मेडिकल परीक्षण कराकर उसे चाइल्ड हेल्पलाइन के हवाले कर चुकी है।
उत्तराखंड की हर छोटी बड़ी खबर पर नजर डालने के लिए फेसबुक पेज पर द Public Matter को फॉलो करें और यूट्यूब पर चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर जरूर करें। इसी तरह देखते रहिए द Public Matter. नमस्कार।